hey guys, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज का टॉपिक है कंटूरिंग। कंटूरिंग मेकअप कैसे किया जाता है। कंटूरिंग मेकअप के ज़रिए आप फेस को जैसा चाहे वैसा लुक दे सकती हैं। यह मेकअप फेस को पतला दिखाने के साथ फीचर्स को भी हाईलाइट करता है। इस मेकअप के ज़रिए आप फेस को एक शेप दे सकते हैं, जॉ लाइन और चिन को पतला दिखा सकते हैं एंड जिसकी नोज़ काफ़ी मोटी होती है उसको थिन दिखा सकते हैं। फोरहेड जिसका ब्रॉड होता है उसको आप छोटा दिखा सकते हैं। एंड गाइस, इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो हम लोग कंटूरिंग में प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, गाइस कंटूर हमेशा डार्क शेड में किया जाता है। ये पाउडर फॉर्म में है, नहीं तो आप क्रीमी बेस भी ले सकते हैं। पीएससी का है, पीएससी ब्रांड बहुत अच्छा होता है। एंड सेकंड हम लोग यूज़ करेंगे लिक्विड कंसीलर। ये भी पीएससी का है और बहुत अच्छा है क्योंकि आप कंटूरिंग के साथ साथ कुछ एरिया को हाईलाइट करना होता है, इसीलिए कंसीलर यूज़ किया जाता है। एंड गाइस, कंटूर के लिए जो ब्रश चाहिए होता है, एंगल ब्रश, एक स्मॉल ब्रश होता है, एक, एक बिग ब्रश होता है जिसका एंगल वर्टिकल की तरह होता है और ये थोड़े से घने से होते हैं, बट इससे ब्लेंडिंग बहुत अच्छा होता है। और ये दो ब्रश होना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आप इन्हीं ब्रश की हेल्प से कंटूर बहुत अच्छे से कर पाएंगे। गाइस, फेस के शेप कई टाइप्स के होते हैं, ओवल, राउंड, रेक्टेंगल, किसी का मोटा होता है, किसी का पतला होता है शेप, एंड किसी की डबल चिन होती है, नोज़ काफ़ी ब्रॉड होता है, फोरहेड ब्रॉड होता है। अगर आप इन एरिया को पतला दिखाना है तो मेकअप में कंटूर करना बहुत ज़रूरी होता है। कंटूरिंग से फेस आपका बहुत ही शार्प और पतला दिखेगा। आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने पीएससी का पाउडर बेस लिया है और एंगल ब्रश लिया है। इन्हीं की हेल्प से मैं फेस को कंटूर करूंगी। और आप क्लाइंट का फेस देख रहे हैं कि नोज़ कितना ब्रॉड है, फोरहेड ब्रॉड है। गाइस, किन पार्ट पे और किस एरिया पे आपको कंटूर करना है ये प्रॉपर तरीके से आपको बताऊंगी मैं। गाइस, कंटूर करने से पहले सीटीएम है, फाउंडेशन है, कंसीलर है, ये यूज़ किया जाता है। Then उसके बाद से कंटूर किया जाता है। आज मैं केवल आपको कंटूर करना बताऊंगी, ओके।
आप देख सकते हैं चिक्स एरिया को हाईलाइट करेंगे, contour करेंगे और इसके लिए हमें क्लाइंट को पाउट बनाने के लिए बोला जाएगा। इससे आपको गाइडलाइन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं पाउट बनाने से गाइडलाइन आपको ईजिली दिख रहा है और इन्हीं गाइडलाइन को लेकर आपको ड्रॉ करना है। जो ईयर का पार्ट ऊपर देख रहे हैं और देन चिक्स के बीच वाले एरिया है, वहाँ से लेकर आप एंड यहाँ करेंगे। ज़्यादा नीचे नहीं आना है, ना ज़्यादा ऊपर जाना है। ईयर के पास से आपका गाइडलाइन है और जहाँ चिक्स एरिया पाउट बन रहा है उधर से आप इतना ही हाफ क्रीज लेंगे लाइन। ये आपका प्रॉपर तरीके से गाइडलाइन है, राउंड सर्कल से ही जाएंगे। देन अगेन आपको बताते हैं, पाउट करेंगे। पाउट करने के बाद आपको गाइडलाइन ईजिली से दिख रहा है। कान के ऊपर वाले पार्ट से यहाँ से और यहाँ से लाइन ड्रॉ करेंगे, ज़्यादा नीचे नहीं जाएंगे, आपको बताया है मैंने। और इस एंगल ब्रश से अभी ड्रॉ करेंगे, ब्लेंडिंग नहीं करेंगे। अब ये जो डबल चिन होता है, अब डबल चिन में आप देख रहे हैं जो ईयर का नीचे पार्ट है, नीचे के पार्ट से हम लोग contour करेंगे और डबल चिन को कट करेंगे। गाइस, अगर आपको मेकअप में परफेक्ट लुक देना है तो contouring बहुत ही मेन होता है और contour का कुछ एरिया होता है वो सीखना आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो गाइस देख सकते हैं कि दोनों साइड से हमने contour किया है। प्रॉपर तरीके से करेंगे, कहीं अलग एरिया नहीं जाएंगे। जो एरिया बना हुआ है contour पे वहीं पे करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग ही आपका फेस एक शेप में आएगा और एक पतला दिखेगा। इससे डबल चिन कट हो जाता है और फेस एक शेप में आ जाता है। एंड नेक्स्ट आता है आपका नोज़ एरिया। नोज़ एरिया आप देख सकते हैं कितना ब्रॉड है और इसे अब थिन करने के लिए एंगल ब्रश लेंगे। एंगल ब्रश कुछ इस टाइप के होते हैं और ये जो आईब्रोज़ का जो शेप है, जहाँ से स्टार्टिंग होता है वहाँ से लेके टॉप एरिया तक आते हैं, मतलब कि नोज़ का जो टॉप एरिया है यहाँ तक। ओके गाइस, एंड किसी का नोज़ बहुत फुला फुला सा होता है, ये भी ब्रॉड एरिया होता है, तो इसको भी ऐसे करके कट कर देंगे राउंड शेप में। आप देख सकते हैं, अगेन बता रही हूँ कि यहाँ से टॉप एरिया लिया जाता है आईब्रो के स्टार्टिंग से और पतले एक लाइन दिया जाता है। अब इससे आप देख सकते हैं कि कितना पतला दिख रहा है पहले की तरह। पहले थोड़े ब्रॉड था, अब थोड़ा सा पतला दिख रहा है। एंड नेक्स्ट फिर आता है आपका फोरहेड। फोरहेड पे हम लोग करेंगे हेयर लाइन एरिया पे, पूरे पे नहीं करना है, जहाँ हेयर लाइन होता है वहाँ पे करेंगे, ऐसे लाइंस क्रिएट करेंगे।
और ऐसा करने से आपका फोरहेड थोड़ा सा छोटा दिखेगा। अगर किसी का छोटा है फोरहेड तो उस पर नहीं करेंगे क्योंकि वो और छोटा दिखेगा। तो जिसका ब्रॉड होगा वो उन्हीं पे करना है आपको। ओके गाइस, आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ मैंने contour किया है। आप इसी के अकॉर्डिंग यही एक राइट contour है और यही एक राइट एरिया है जिससे आप इजीली contour कर सकते हैं। गाइस, contour को ब्लेंड करने से पहले highlighting का यूज़ करेंगे। highlighting मैंने लिया है पीएससी का। फेस के कुछ ऐसे एरिया होते हैं जो फोकस एरिया होते हैं, जो फ्रंट पे लाइट पड़ता है तो उस पर ज़्यादा वो फोकस दिखता है। तो ये कुछ एरिया हैं, उन्हें फोकस करने के लिए highlighting का यूज़ किया जाता है। एंड आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे मैंने हाईलाइट का यूज़ किया है। और आप प्रॉपर तरीके से ऐसे ही highlighting अप्लाई करेंगे, देन उसके बाद से ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंडिंग करेंगे। contouring एंड highlighting मेकअप में मर्ज हो जाता है और एक नेचुरल बेस बनता है और फेस भी एकदम शार्प और पतला दिखता है। दोनों ही इक्वल होना चाहिए। गाइस, contouring और highlighting मेकअप के द्वारा आप अपने नैन नक्शे जैसे गालों को और अधिक उभार कर और नाक और ठुड्डी पतली दिखाकर अपने फेस की बनावट को और अधिक सुंदर दिखा सकती हैं। गाइस, हाइलाइटर का यूज़ करने से जिसका फेस पतला होता है वो थोड़ा सा मोटा दिखता है एंड जिसका फेस मोटा होता है वो थोड़ा पतला दिखता है। highlighting बेस यूज़ करने से फेस पर निखार आ जाता है और साथ ही इसके फीचर भी हाईलाइट हो जाते हैं। गाइस, ये है contouring ब्रश। ये contouring ब्रश होते हैं बड़े वाले, जिससे ब्लेंड किया जाता है और छोटे वाले ब्रश से ड्रॉ किया जाता है। इसके हेल्प से ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से हो जाता है, एकदम नेचुरल दिखता है और स्किन में मर्ज हो जाता है। अगर आप घर पे रोज़ प्रैक्टिस करेंगे तो मेक श्योर आपको बहुत ईजिली तरीके से आ जाएगा contour करना। I hope guys ये वीडियो एंड थ्योरी आपको समझ में आई होगी और आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है फॉर बिगनर्स के लिए जो अभी जस्ट मेकअप करना सीख रहे हैं और उसमें contour कैसे किया जाता है, तो वो प्रॉपरली थ्योरी मैंने आपसे शेयर किया है और I hope आपको समझ में आया है। और रोज़ प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली तरीके से कर सकते हैं।
गाइस, आज का जो वीडियो है ओनली contouring और highlighting का है, इसमें कोई भी मेकअप नहीं किया गया है। गाइस, contour और highlighting करने से पहले सीटीएम, फाउंडेशन, कंसीलर, इन सब चीज़ों का यूज़ होता है। देन उसके बाद से contour होता है। पूरा लुक देखना है तो मैंने इन ब्राइडल पे किया हुआ है और आप पूरा लुक देख सकते हैं कि किस तरह से contouring और highlighting से फेस क्रिएट होता है। Look at this guys, face पे पूरा बेस कंसीलर यूज़ करने के बाद जो हाइलाइटर यूज़ किया है और फेस को कट किया है और एक प्रॉपर जो शेप दिया है, तो लुक वाइज कुछ इस तरह से आपको दिखेगा और बहुत ही प्रिटी लगता है, काफ़ी गॉर्जियस लुक दिखता है contour करने से। और आप अगर इस तरह से हाइलाइटर का यूज़ करेंगे तो और परफेक्ट आपका मेकअप हो जाएगा। मेकअप में एक परफेक्ट लुक देने के लिए हाइलाइटर, contouring ऐसे एरिया होते हैं जिन्हें प्रॉपर तरीके से करना होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye guys.